ये अभी मैं खार टांडा चीम विलेज के पास मैं खड़ा हूँ ये आसपास का लोकरडेज़ा मैं तो इसी लोकेशन में एक बार अपने ये गाला आये थे देखने लेकिन ये एरिया छोटा था इसके जेश ठीक सामने यहाँ पर जिप्टो चल रहा था अभी जेप्टो यहाँ पर बंद हो गया है ये खाली है ये अपने को पूरा एरिया मिल रहा है अंदर लगबग 1300 स्क्वार फिट एरिया है तो यहाँ वैन विजिबिल्टी का कोई प्राब्लम नहीं है सामने से ऐसे वैन आएगी यहाँ माल उतारेगी और चले जाएगी पारकिंग अपने यहाँ ठीक सामने कर सकते हैं जहाँ पे गाड़ी ओड़ी दिखाई रही है आट ग्रॉसमें करके ऐसे यहाँ पे बाइक लगा सकते हैं और यहाँ पे अपने जो फिटिंग मैं वहाँ पूरी यह विल्डिक हैे यह पूर् brought it नीचे आमर्शियल है उपर जिडेंच्यल है क्योंकि इसमें पहले जप्टर चल रहा था यह बीडिंग का बेक साइड तो यह अपनी बिल्डिंग है इसके जश्बगल में यह एक छोटा सा बिल्डिंग है जिसकी पार्किंग यह पीछे है यह बिल्डिंग का पार्किंग यह पीछे तो यह मैं पीछे अंदर से दिखाता हूँ कि इसमें पहले एक जप्टो चल रहा था यह उपर रूम से यह उपर जाने के लिए और यह दोनों अपने गाले का है तो यह टोटल आप तेरे सो स्क्वार फिट एरिया है हाइट की आप बात करेंगे तो साड़े नौव फिट इसकी हाइट है और बाइस बाइस फिप्टी सेवन इसका इसका लेंथ है एक वाश्रूम है यह मैं जो पार्किंग के लिए बोड रहा था वह पीछे वाले बिल्डिंग्स की यह वह पीछे का पार्किंग है तो यह फ्रेस एयर के लिए बस यहां पर लगाए गया है तो एक दो तीन चार पांच पांच इसमें बीम दिया गया है और उपर पूरा लादी है कोटा लादी जिसको बोलते हैं इसमें आरेड़ी थ्री फेस लाइट है पानी अबलेवल है यह एक सेकेंड फर्स्ट केट फर्स्ट सेकेंड सेकेंड सेकेटर तो यहां सामने से एक बार बात करना पड़ेगा यहां से वेंटिलेशन के लिए तो इसमें एक चीज की थोड़ी सी मुस्किल है वेंटिलेशन का प्राबलम है क्योंकि फ्रेंट में तो ये अपना दो सटर हो जाता है बैक साइड में अपने को एक बार आउनर से बात करना पड़ेगा लगाने को मिलेगा कि नहीं मिलेगा अभी ये बिसिकली अपने को देखने को मिल रहा है और राइट साइड में भी हाउस है जो फर्स्ट फ्लोर पे जाता है वो देखें स्टेर्स और लिफ्ट साइड में भी है